हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ख़ास वीडियो लेके आई हूँ, जिसमें कि मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक diy facial, जिसे कि हम घर में ही कर सकते हैं। वैसे तो आजकल हर पार्टी, हर फंक्शन के लिए हर कोई पार्लर से ही facial कराता है या फिर facial kit आती है तो उससे facial करते हैं, लेकिन हर छोटे मोटे प्रोग्राम के लिए हम बाहर जाएं और बाहर जाके अपने पैसे वेस्ट करें, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। तो आज मैं आपके साथ जो diy share कर रही हूँ, इससे आप घर पे ही gold Facial जैसा Glow पा सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मेरे चैनल पे आपको इसी तरह की skin care and hair care और makeup एंड व्लॉग्स की वीडियो आपको मिलती रहेंगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
वैसे तो facial के पांच स्टेप होते हैं, लेकिन इस facial के दो स्टेप हैं, जो कि पहला है स्क्रबिंग और दूसरा है फेस पैक। तो स्क्रबिंग के लिए सबसे पहले हमें ले लेना है एक चम्मच चावल का आटा और आधा कटा हुआ टमाटर और एक चुटकी उसमें हम हल्दी डाल लेंगे और फिर इन सारी चीज़ों को मिक्स करके और हल्का सा उसमें पानी डालना है और फिर आधे टमाटर से हमें अपने फेस को scrub करना है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। आ, ये सारी चीज़ें जब मैंने मिलाई थी तो मैं कैमरा मैंने ऑन तो किया हुआ था, लेकिन वीडियो ऑन करना मैं भूल गई क्योंकि बीच-बीच में शौर्य उठ जा रहा था, तो इस वजह से वो शूट नहीं हो पाया, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगी क्योंकि वो बीच-बीच में उठ जाता है और फिर डिस्टर्ब करता है, तो इस वजह से वो शूट नहीं हो पाया। और तो बाकी हमें इसे आधे टमाटर से अपने फेस को बहुत ही हल्के हाथों से फेस पे scrub करना है और इससे हमारे जो भी ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हैं वो सारे अच्छे से रिमूव हो जाते हैं। और इसको धोने के बाद आप देख सकते हैं कि मेरा फेस कितने अच्छे से क्लीन हो गया है और बहुत ही साफ़ लग रहा है। और जो भी धूप की वजह से टैनिंग वगैरह थी वो सारी एकदम क्लीन हो गई है। और हमें इसे पाँच मिनट तक हल्के हाथों से अपने फेस पे scrub करने के बाद वॉश कर लेना है और फिर उसके बाद हल्के हाथों से इसको टॉवल से या किसी रुमाल से, सॉफ्ट रुमाल से इसको ड्राई कर लेना है। और फिर उसके बाद अब हम बनाएंगे अपना दूसरा स्टेप, जिसमें कि हम बनाएंगे diy पैक। और इसके लिए मैंने ले लिया है एक चम्मच बेसन और एक चुटकी हल्दी का लिया है और उसमें डालूँगी अब मैं थोड़ा सा एक चम्मच नींबू का रस और थोड़ा सा डाल लूँगी गुलाब जल और फिर इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिला लेना है और एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लेना है। देख सकते हैं आप कितना गाढ़ा है, तो इतना गाढ़ा हमें इसको बना लेना है ताकि हमारे फेस पे हम इसका एक लेयर सी बना सकें। तो अब मैंने इसको लगाना शुरू कर दिया है और अब हमें इसका अपने फेस पे पूरे हल्के हाथों से इसको लगा लेना है और बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है अपने फेस को, वरना आपका फेस रेड पड़ सकता है और या फिर आपको कोई और प्रॉब्लम हो सकती है। वैसे तो ये सारे ही इंग्रेडिएंट घर घर में ही हमारे होते हैं और इनमें कोई भी केमिकल नहीं होता है, तो इनसे हमारे फेस को कोई भी नुकसान नहीं होता है क्योंकि ये सारी चीज़ें नेचुरल होती हैं और मैं इन चीज़ों को हमेशा से ही यूज़ करती आई हूँ। अभी तक मैंने बाहर से कभी भी कोई चीज़ यूज़ नहीं की है अपने फेस के लिए, तो मुझे ये चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं जो भी मैं होम रेमेडीज़ यूज़ करती हूँ और इनसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी मिलता है। मार्केट से ली हुई चीज़ चाहे कितनी ही नेचुरल क्यों ना हो, लेकिन उसमें फिर भी केमिकल तो होता ही है, क्योंकि बिना केमिकल के किसी भी चीज़ को इतने लंबे टाइम तक स्टोर करके नहीं रखा जा सकता है। फिर वही केमिकल हमारे फेस को नुकसान पहुंचाते हैं या फिर हमारे फेस को रेड कर देते हैं या फिर निशान बना देते हैं या फिर हमारे चेहरे पे पिंपल्स निकल आते हैं और फिर हम उनके वजह से हमेशा परेशान रहते हैं। तो उससे अच्छा है कि हम घर की रेमेडीज़ को यूज़ करें जो कि हमारे पुराने ज़माने में दादी नानी लोग किया करते थे और ये चीज़ें बहुत ही नेचुरल होती हैं, इनसे कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो देखिए मैंने अपने फेस पे एक गाढ़ा सा लेयर इसका लगा लिया है और अब इसको हमें पंद्रह मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ देना है और उसके बाद सूखने के बाद मैं इसको वॉश करके ले आई हूँ। तो आप मेरे फेस पे Glow देख सकते हैं और मेरा फेस एकदम क्लीन और साफ़ हो गया है। और उसके बाद हल्का सा गुलाब जल अपने हाथों में लेके अपने फेस पे आपको टैप टैप करके लगा लेना है। इसको रगड़ना नहीं है, बल्कि ऐसे ही आपको हल्के हाथों से टैप टैप करना है। और जब ये फेस पे अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए उसके बाद आपको अपने फेस को मॉइस्चराइज़ कर लेना है। तो यहाँ पे मैं मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ लैक्मे का पीच मिल्क, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अभी मैंने फ़र्स्ट टाइम ही इसे यूज़ किया था। तो इसके बाद मैं अपने फेस को मॉइस्चराइज़ कर लूँगी। वैसे तो मेरी ऑयली स्किन है, अभी तो खैर गर्मी भी होने लग गई है, लेकिन फिर भी हमें अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो अब मैंने अपने फेस को मॉइस्चराइज़ कर लिया है। एंड रिज़ल्ट तो आप देख ही सकते हैं, वो आपके सामने ही है। और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब। मिलती हूँ आपको जल्द ही एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, एक नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Bye bye.